बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन और आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हों। आज हम बनाने वाले हैं palak ka paratha. तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिया है ये 250 ग्राम ये आटा है, गेहूं का आटा जिसकी हम रोटी बनाते हैं। 150 ग्राम हमने यहाँ पर पालक ली है। इसको हमने धोकर अच्छे से इसका पानी खुश्क करके इसको हमने बारीक बारीक काट लिया है। हाफ टी स्पून हरी मिर्च का पेस्ट, इसकी जगह आप लाल मिर्च का पाउडर भी ले सकती हैं। हाफ टी स्पून भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक या टेस्ट के हिसाब से, 1 टेबल स्पून ऑयल और इसको बनाने के लिए थोड़ा सा पानी। तो सबसे पहले हम इसका डो तैयार करते हैं। इसके लिए हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें हम सबसे पहले डालेंगे आटा, फिर हम ये सब मसाले डालेंगे इसमें, हरी मिर्च का पेस्ट, ज़ीरा पाउडर, हल्दी, नमक, ऑयल और ये पालक डाल देंगे और इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पालक का भी अपना मॉइस्चर होता है, इसलिए इसको हम अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और हम आटा तैयार कर लेंगे। हमने एक साथ सारा पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको गूंद लेंगे। देखिए हमारा ये आटा गूंदकर अच्छे से तैयार हो चुका है। बस अब हमने इसको हल्का सा इसके ऊपर से ऑयल लगा देना है, अपने इसे हाथ पे लेके ये इस तरीके से इसी ऑयल लगाकर इसको बस 2 मिनट के लिए हमने कवर करना है। हमें इसे ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है क्योंकि फिर पालक का अपना मॉइस्चर जो होता है वो उससे आटा और ज़्यादा पतला हो जाता है। बस सिर्फ 2 मिनट के लिए हम इसको कवर कर देंगे। देखिए हमारा आटा अच्छे से सेट हो चुका है, इसको 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेते हैं। आप जिस साइज़ के भी पराठे बनाना चाहें उसी साइज़ के आप पेड़े बना लें अपना। ऐसे हम 2-3 पेड़े एक साथ बना लेंगे।
ये इस तरीके से। अब हम एक एक करके हम अपने paratha बेल लेंगे इस तरीके से। अगर कहीं से चिपके तो आप हल्का सा उस पर आटा लगा लें। अब तवा भी हमने अपना गर्म होने के लिए रख दिया है, हमारा तवा भी अच्छे से गर्म हो चुका है। और हम ये एक दो पराठे एक साथ बेल लेंगे। देखिए तवा भी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ये पराठे डाल देंगे और इसको सेक लेंगे। अब हम पराठे को पलट देंगे और एक कटोरी में ऑयल रख लें, आप घी या तेल जिसमें भी आप बनाना चाहें, और एक तरफ से आप तेल लगाकर अच्छे से सेक लेंगे। अब हम इस पराठे को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसको ऐसे तेल लगा लेंगे। इस तरीके से हम इसको पलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। और paratha को हमने मीडियम आंच पर ही बनाना है। ये देखिए हमारा paratha बहुत अच्छे से सिक चुका है। अब हम एक प्लेट में इस तरीके से ये कटोरी रखकर इसके ऊपर हम ये paratha निकाल लेंगे, ताकि हमारे पराठे में नीचे प्लेट का मॉइस्चर ना आए।
लीजिए, पालक के पराठे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। ये बहुत ही जायकेदार और बहुत ही खस्ता बने हैं। आप इनको दही और अचार के साथ या किसी भी आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व करें, ये बहुत अच्छे लगते हैं। आप इनको बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं, अपने हस्बैंड को ऑफिस के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकती हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसको ज़रूर बनाएं और मेरी इस रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख पाएँ। अल्लाह हाफिज़।